नमस्कार, Sunnice News देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं उज्जवल। 2022 में होने वाले पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के लिए अभी से ही राजनीतिक पार्टियां जनता को लुभाने और रणनीतियां बनाने में जुट गई हैं। उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, मणिपुर और गोवा में कौन कुर्सी पर बैठेगा और किसकी कुर्सी छीनेगी, इस पर अभी से ही सियासत की गणित लगाई जाने लगी है। उत्तर प्रदेश में इस बार जनता का मिजाज क्या है, इसका पता तो चुनाव के बाद ही चलेगा, मगर अभी से ही समाचार चैनलों और सर्वे एजेंसियों ने जनता की नब्ज को टटोलना शुरू कर दिया है। ABP News-C Voter अपने लेटेस्ट सर्वे में यूपी का मूड बताया है। सर्वे के मुताबिक यूपी में एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी बाजी मारती नजर आ रही है और साथ ही समाजवादी पार्टी की स्थिति मजबूत होती नजर आ रही है। इस सर्वे में पांच राज्यों के एक लाख सात हजार एक सौ तिरानवे लोग शामिल थे। हालिया सर्वे में बीजेपी को साल 2017 के मुकाबले कई सीटों पर नुकसान होता दिख रहा है। इस बार बीजेपी 300 का आंकड़ा भी पार करती नहीं दिख रही है। भाजपा को 213 से 221 सीट मिलने का अनुमान जताया जा रहा है। आगामी 2022 चुनाव में पार्टी को पिछले बार की 325 सीटों के मुकाबले 104 से 112 सीटों का नुकसान होगा। वहीं सर्वे में सपा को फायदा होता दिख रहा है। सपा के लिए इस बार उत्तर प्रदेश में एक सौ बावन से 160 सीटें जीतने का अनुमान लगाया जा रहा है। सर्वे में सबसे खास बात है कि इसमें मायावती को रेस से बाहर बताया जा रहा है। सर्वे में उनहत्तर फीसदी लोगों का मानना है कि मायावती इस बार विधानसभा चुनाव रेस में नहीं है, जबकि इकतीस फीसदी लोगों का कहना है कि मायावती को चुनावी मुकाबले से बाहर नहीं माना जा सकता है। आपको बता दें कि बसपा को 16 से 20 सीटें मिलने का अनुमान इस सर्वे में लगाया जा रहा है, जबकि 2017 में बसपा के खाते में 19 सीटें आई थीं। दूसरी तरफ प्रियंका गांधी की सक्रियता का फायदा Congress को मिलता नजर नहीं आ रहा है। Congress को सर्वे के मुताबिक यूपी में सिर्फ 6 से 10 सीटें ही मिल रही हैं। यूपी चुनाव में कानून व्यवस्था सबसे बड़ा मुद्दा बनकर सामने आया है। सर्वे में 30% लोगों ने कानून व्यवस्था को सबसे बड़ा मुद्दा माना। वहीं 14% लोगों का मानना था कि यूपी में राम मंदिर मुद्दा रहेगा। 15% लोगों ने किसान आंदोलन को इस बार चुनाव में मुद्दा माना। सर्वे में 70% लोगों का मानना था कि बेरोजगारी भी इस चुनाव में मुद्दा रहेगी। सामाजिक सौहार्द और इंफ्रास्ट्रक्चर, बिजली, सड़क, पानी को 3% लोगों ने मुद्दा माना। इस सर्वे से एक बात साफ है कि महंगाई, किसान आंदोलन जैसे मुद्दों को लेकर विपक्ष केंद्र की मोदी और राज्य की योगी सरकार पर हमलावर रहता है। उन मुद्दों का असर कम दिख रहा है। राज्य के लोग कानून व्यवस्था को सबसे बड़ा मुद्दा मान रहे हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आगे की जानकारी के लिए देखते रहिए Sunnice News.